केराकत से है वन दरोगा हरे पेड़ों का बना सौदागर,लकड़ी के सौदेबाजी का ऑडियो हुआ वायरल। जी हां, आपको बता दें कि जौनपुर केराकत से ये खबर आ रही है, जहां क्षेत्र के जंगल की जमीन में उगे इमारती लकड़ी और लंबे सड़क के सरकार की मंशा पर वन विभाग द्वारा लगाए गए हरे पेड़ के लिए वन दरोगा लल्लन सिंह यमराज बन गए हैं। आए दिन हरे पेड़ों को वन माफियाओं द्वारा कटवाकर निजी टॉल में भेजकर मोटी रकम वसूल रहे हैं, जबकि नियमानुसार सरकारी जमीन में स्थित सूखे पेड़ों की छपाई करके सरकारी कर्मचारियों द्वारा कटवाने के बाद लाट सीवन में जमा किया जाता है। गौरतलब है कि सरकार पेड़ लगाने और संरक्षा पर जोर देने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। वहीं केराकत वन क्षेत्र में वनाधिकारियों की सरपरस्ती में हरे पेड़ों की कटाई जारी है। बुधवार को केराकत वन क्षेत्र के वन दरोगा का एक लकड़ी कारोबारी से सौदेबाजी का ऑडियो वायरल होने से इस बात की पुष्टि हो गई है कि वायरल ऑडियो वन दरोगा लल्लन सिंह का है। ऑडियो में वन दरोगा कनुबानी क्षेत्र के एक लकड़ी माफिया से बात कर रहे हैं, जिसमें कारोबारी एक गाड़ी लकड़ी का बोटा किसी आरा मशीन पर ले जाने के लिए परेशान न करने की सिफारिश कर रहा है। बातचीत के दौरान वन दरोगा लकड़ी माफिया से उसके एवज में दो हजार रुपए की मांग करता है। बाद में बात प्रत्येक गाड़ी के पीछे पाँच सौ रुपए की हो जाती है। वन दरोगा का लकड़ी माफिया से सौदेबाजी का ऑडियो वायरल होने से वन विभाग के अधिकारियों में हड़कंप मच गया। ऑडियो से साफ जाहिर है कि केराकत क्षेत्र में पेड़ों की कटाई जारी है। इस बारे में डिप्टी रेंजर अमित गौड़ से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि किसी मिमिक्री आर्टिस्ट की आवाज हो सकती है, इस बारे में हम लल्लन सिंह से बात करेंगे। घटना सही पाई जाने पर कार्रवाई की जाएगी।
हेलो।
हेलो।
हाँ।
नमस्कार हो साहब।
नमस्कार।
कनुआनी छोटू बोलत ला।
हाँ छोटू, तुम्हारा नंबर आवत रहा, अब लगावा जाता रही तनी बिजी रहला, बतावा।
अच्छा, कह दिला <clears throat> दू पिकअप हमार ई शीशा में जाए वो हरिचंद के मशीनिया पे कोई परेशान मत करे।
के करे?
हरिचंद के। अरे ई आवता मशीनिया पे यहाँ ग्राहक ना हो मशीनिया पे गिरल ह।
कहाँ से आवत है?
तो वह अ, कनुआनी हो।
कौने?
तो वह बोट बोटवे बेचले तो कहना भैया बड़ा परेशान करत हूँ।
हाँ।
<laughs> तो हमके रुका कह दी।
हम्म। के के बेचले हवा?
अरे नीरज के जाना ल मशीन मालिक के वही के।
हाँ। हम्म। नहीं नहीं, यहाँ जोन है ब- बड़ा दिक्कत है। यहाँ जोन है जब भी जे आवत है तब बिना पैसा के केहू छूटत उटत ना बाय।
हैं।
आ, यहाँ दो हजार रुपया गाड़ी पीछे एथुआ बा हम देखा।
तो गाड़ी का वहाँ कट कटरा थोड़ ले जात हूँ।
हम्म।
तो बोटा मतलब हम ही बेचा थे मशीनिया उसे ना।
चिरवाए दा ओके वही दरिया।
आ?
वही दरिया चिरवाए दा हो।
मतलब चिराए वाली बतिया ना समझो वहाँ जाई है तो उनका ग्राहक देख के ले ना बात ही हो।
हम्म।
यहाँ चिराग की मशीनिया पे गिरला बा।
तो कह दा खर्चा दे के लिए हमें का करे के?
का खर्चा दी है बतावा तब कह दें कि दो चार पाँच सौ दे दे है।
हाँ हाँ पाँच सौ रुपया गाड़ी पीछे दे दी है।
एक पिकअप तो है।
एक का पिकअप है तो पाँच सौ रुपया दे दें।
चलो ठीक हम कहवा दे पाँच सौ रुपया दे दे।